हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने माहिर चैनल पर। मैं हूं कमलेश। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में आप सीखेंगे ArrayFormula के साथ SUM Function का यूज करना। तो ArrayFormula Google शीट में क्या काम करता है, जैसे कि यहाँ पर आप देख रहे हैं कि कुछ स्टूडेंट की यहाँ लिस्ट मैंने बनाई है और उनके यहाँ पर कुछ सब्जेक्ट हैं। टोटल सिक्स सब्जेक्ट हैं, Hindi, English, math, eco, science and social science. तो इन सभी स्टूडेंट के यहाँ पर सब्जेक्ट वाइज यहाँ सबके मार्क्स हैं। तो ArrayFormula क्या करता है कि ये पूरी एक एरे को सेलेक्ट करके, लाइक एरे मीन्स ये जो कॉलम इस तरह से आप इसको सेलेक्ट करेंगे तो ये उसका जो है हमें यहाँ पर टोटल करके निकाल के दे देता है। चाहे आप उसको टोटल कीजिए या मल्टीप्लाई कीजिए, डिवाइड कीजिए, तो ArrayFormula का जो मेन जो काम होता है वो यही होता है। जैसे कि यहाँ पर मैं आपको दिखाऊं कि ArrayFormula कैसे काम करता है। तो ये ArrayFormula जब आप यूज़ करेंगे तो ये एरे सेलेक्ट करने के लिए आपको बोलेगा। तो यहाँ पर जब आप इसको सेलेक्ट करेंगे तो आपको इस तरह से इसको सेलेक्ट करना होता है। अगर प्लस करना तो प्लस का साइन है, अदरवाइज आप माइनस करेंगे तो माइनस का साइन। तो अभी प्लस करना मुझे, तो यहाँ प्लस में यूज़ करूँगा। तो एक कॉलम सेलेक्ट किया मैंने, फिर प्लस, फिर मैथ वाला कॉलम, फिर प्लस इको वाला कॉलम, फिर प्लस साइंस वाला कॉलम, फिर प्लस, फिर सोशल साइंस वाला कॉलम। अब ये मैंने किया और यहाँ पर इंटर प्रेस मैंने कर दिया। तो इंटर प्रेस करते ही क्या हुआ कि जो मनोज कुमार है उसके जितने भी सब्जेक्ट हैं, टोटल सिक्स सब्जेक्ट है, तो उसके जितने भी मार्क्स हैं यहाँ से हिंदी से लेके सोशल साइंस तक, वो सारे यहाँ पर हमें उसका टोटल निकल के यहाँ पर आ गया है। इसी तरह मनीष सिंह है तो उसके भी सेम यहाँ पर देख रहे हैं, तो ये थ्री फिफ्टी थ्री इस तरह से यहाँ पर इसका रिजल्ट निकल के आ गया। तो ये मेन जो होता है ArrayFormula का, ये गूगल शीट में काम होता है। अब यहाँ पर हम बात कर रहे हैं कि ArrayFormula के साथ अगर हम SUM Function का अगर यूज करेंगे तो उसमें हमें क्या रिजल्ट निकल के आएगा। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि इन सभी जितने भी स्टूडेंट हैं, टोटल टोटल बारह स्टूडेंट है, तो इन सभी का यहाँ पर टोटल हमारे साथ आ चुका है। तो अगर आप इन सभी मार्क्स को अगर टोटल करेंगे तो इसका टोटल आपको दिख रहा है यहाँ पर फोर सेवन फोर फाइव। अब ये जो फोर सेवन फोर फाइव आपको टोटल दिख रहा है, तो ArrayFormula के साथ जब हम SUM Function Use करेंगे तो ऑटोमेटिक ही ये टोटल हमें इसका पूरा ये, इसको ऐड करके सारे कॉलम को उसका टोटल ऐड करके हमें ये इसका एक टोटल रिजल्ट निकाल के देता है। चलिए कैसे फंक्शन काम करता है इसको हम सीखते हैं। तो पहले तो मैं आपको इसको समझाने के लिए इसका टोटल हम कर लेते हैं। तो ये टोटल निकल के आ गया इसका फोर सेवन फोर फाइव, जो कि अभी मैंने आपको दिखाया था। तो इसको मैं बोल्ड कर लेता हूँ क्योंकि अब हम फंक्शन यूज करने वाले हैं ArrayFormula के साथ SUM Function को। तो वो क्या करेगा, हमें इतना ही टोटल निकाल के देगा। अब कैसे काम करेगा चलिए इसको सीखते हैं। तो इसका मैं टोटल यहाँ निकाल लेता हूँ। तो इसका भी मैं फॉन्ट एटीन रख देता हूँ। तो यहाँ पर हम यूज करेंगे ArrayFormula, फिर ब्रैकेट ओपन, फिर यहाँ हम यूज करेंगे सम।
क्योंकि हमें ये टोटल चाहिए फोर सेवन फोर फाइव। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, अब वन बाय वन एक एक कॉलम को यहाँ सेलेक्ट कर लेंगे। पहले हिंदी, फिर इंग्लिश, फिर मैथ, फिर इको, फिर साइंस और आखिरी में हमारे पास है सोशल साइंस। अब रिजल्ट हमारे पास यहाँ आप देख रहे हैं डिस्प्ले में आ रहा है फोर सेवन फोर फाइव। तो इसको इंटर प्रेस कर दूंगा मैं। तो ये देखिए अब क्या हुआ, हमने ArrayFormula के साथ अगर SUM Function को यूज किया तो आपने देखा कि जो ये टोटल है ये हमें अलग से यहाँ कैलकुलेट करना नहीं पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पे क्या हो रहा था, पहले हमें ArrayFormula यूज़ करके इन सभी का टोटल निकालना पड़ रहा था इस हिसाब से, रो के हिसाब से, तब जाके फिर हमें एक फंक्शन और यूज़ करना पड़ रहा था सम वाला, जो कि आप देख रहे हैं अब ये है फोर सेवन फोर फाइव। लेकिन जब हमने यहाँ पर ArrayFormula के साथ SUM Function का यूज़ किया तो आपने देखा कि इसने क्या किया, इन सभी कॉलम को ऐड करके टोटल जो उसका ये सम आया इस रो के हिसाब से, उन सभी को इसने टोटल करने में हमें इसका रिजल्ट निकाल के यहाँ पर इस तरह से दे दिया। तो आपने देखा कि कैसे ArrayFormula SUM Function के साथ गूगल शीट में काम करता है। तो ये मैंने आपको दो बहुत ही आसान तरीके से समझाया कि कैसे ArrayFormula Google Sheet में काम करता है। अगर आप बिना SUM Function के साथ इसको यूज करेंगे तो कैसे आपको रिजल्ट इस तरह से ये देगा यहाँ पर, और अगर आप इसको SUM Function के साथ यूज करेंगे, जो भी अभी मैंने आपको करंट में बताया, तो ये क्या करता है कि यहाँ पर पूरा जो एक कैलकुलेशन है इनको कॉलम वाइज प्लस करके टोटल निकाल के उसकी हमें टोटल जो ग्रैंड टोटल है उसका रिजल्ट निकाल के यहाँ पर देता है। तो फ्रेंड्स आज के लिए बस इतना ही है। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको बहुत पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ इसको आप लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें फ्रेंड्स, ताकि आपको इस तरह के डेली नए नए वीडियो देखने को मिल सके। Thank you.